नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime tv, मैं हूं आपके साथ अब्दुल करीम। चारा घोटाला मामले में सजायाफ्ता rjd सुप्रीमो lalu prasad yadav को एक बार फिर से झटका लगा है। झारखंड हाईकोर्ट ने चारा घोटाले से जुड़े एक मामले में लालू यादव की जमानत अर्जी पर सुनवाई छह सप्ताह के लिए टाल दी है। ऐसे में राजद प्रमुख को फिलहाल जेल में ही रहना होगा। जानकारी के अनुसार लालू के वकील ने सप्लीमेंट्री एफिडेविट दाखिल करने के लिए अतिरिक्त समय की मांग की थी। बता दें कि डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी मामले में दोषी लालू यादव ने हाईकोर्ट में जमानत की अर्जी दाखिल की थी। लालू यादव पर चारा घोटाला से जुड़े कई मामले दर्ज हैं। शुक्रवार को होने वाली सुनवाई इस घोटाले का पांचवा मामला था, यानी कि आज जो सुनवाई होनी थी वो इस घोटाले का पांचवा मामला था। ये डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी से जुड़ा है। ट्रेजरी से एक सौ उनतालीस करोड़ रुपए निकाल लिए गए थे। गौरतलब है कि लालू यादव को चारा घोटाले से जुड़े तीन मामलों में पहले ही जमानत मिल चुकी है। डोरंडा कोषागार निकासी मामले में सुनवाई के लिए ग्यारह दिसंबर की तिथि तय की गई थी, जो कि अब आगे बढ़ा दी गई है। लालू यादव को जिन चार मामलों में सजा मिली है उसके खिलाफ उन्होंने हाईकोर्ट में अपील की है। इनमें से तीन मामलों में उन्हें जमानत दी जा चुकी है। गौरतलब है कि lalu prasad को सभी मामलों में आधी सजा काटने के आधार पर जमानत दी गई है। दुमका कोषागार मामले में भी उन्होंने इसी आधार पर जमानत मांगी है, साथ ही अपनी बीमारी का हवाला भी दिया है। बता दें कि जांच एजेंसी cbi शुरुआत से ही लालू यादव को जमानत देने का विरोध करती रही है। हालांकि लालू यादव विभिन्न आधार पर जमानत की मांग कर रहे हैं। राजद प्रमुख का स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है, इस वजह से उनका ज्यादातर समय रिम्स अस्पताल में ही डॉक्टरों की निगरानी में कटता है। फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.